हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं online selling के बारे में और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि वो क्या बातें हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो आपका online selling का सपना अधूरा रह जाता है और उन प्रॉब्लम्स की वजह से आपका online selling का जो अटेम्प्ट है वो फेल हो जाता है। तो चलिए बात करते हैं इन बातों के बारे में और साथ ही साथ मैं आपको बताऊँगा कि एक ऐसी सर्विस के बारे में जिसे आप यूज करके online selling का सपना पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक देखिएगा, क्योंकि यह अंत तक देखने के बाद ही आपको पता लगेगा कि वो क्या चीज है जिससे आप online selling कर सकते हैं और आपको वो दिक्कतें शायद नहीं आएँगी। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि वो क्या प्रॉब्लम्स हैं जो एक online selling में सेलर को आती हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली जो प्रॉब्लम होती है वो आपको जो बड़ी-बड़ी वेबसाइट्स के साथ आपको फेस करनी पड़ेगी वो होती है फ्लेक्सिबिलिटी की, यानी कि आप अपनी पसंद के प्रोडक्ट, अपनी पसंद की क्वालिटी के साथ वो प्रोडक्ट को नहीं बेच सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप वो क्वालिटी और वो पसंद के प्रोडक्ट आप बेचते हैं, वो क्वालिटी मेंटेन भी करना चाहते हैं तो आपके मार्जिन्स बहुत कम होते हैं, जिसकी वजह से आप अपने कस्टमर को वो सेटिस्फेक्शन नहीं दे सकते हैं ताकि वो आपके प्रोडक्ट्स को दोबारा दोबारा बाय करें। Because आपके ऊपर प्रेशर रहता है, आपको मार्जिन, कमीशन, शिपिंग सब कुछ आपको उस प्रोडक्ट के अंदर लगा के रखनी पड़ती है, जिसकी वजह से आपका प्रोडक्ट काफी कॉस्टली हो जाता है। तो हम बात करेंगे कि ऐसा क्या कर सकते हैं, वो मैं आपको एक सर्विस ऐसी जो बताने वाला हूं उसमें शायद ये प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो सकती हैं। जब आप क्वालिटी मेंटेन करते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, इसकी भी बात कर लेते हैं। जैसे कि अगर आप क्वालिटी मेंटेन करते हैं तो आप अपने प्रोडक्ट के प्रोडक्ट के ऊपर फोकस कर सकते हैं, यानी कि आप अपना प्रोडक्ट को और इम्प्रूव कर सकते हैं, नए-नए प्रोडक्ट्स लेके आ सकते हैं। आप अपने कस्टमर्स को रिटेन करते हैं, यानी कि अगर कस्टमर को क्वालिटी का प्रोडक्ट मिलता है तो वो आपके साथ जुड़ा रहता है, आपसे फर्दर वो शॉपिंग करता है और आपको अपने प्रोडक्ट के ऊपर ही ध्यान देते रहते हुए आप अपनी अच्छी इनकम कर सकते हैं। आपको कस्टमर के रिव्यूज की टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि अगर कस्टमर सेटिस्फाइड है तो वो आपको अच्छे रिव्यू ही देगा। यह आप मान के चलिए कि होना ही होना है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि payment cycle की, तो जैसा कि आज तक देखा गया है कि बड़ी-बड़ी ऑनलाइन वेबसाइट्स जो है वो जो payment cycle होती है वो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होती है, यानी कि वो आपको जब आपका प्रोडक्ट पहुँच जाता है उसके भी कुछ दिन, हफ्ते बाद, पंद्रह दिन बाद पेमेंट देती है। तो आपको उन पेमेंट्स को ट्रैक करने में, उन पेमेंट्स को वहाँ से निकालने में ही काफ़ी टाइम और काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ती है। तो आप वहीं फंसे रह जाते हैं, यानी कि आपका बहुत टाइम उसमें जाता है। तो ये एक payment cycle जो होती है वो फ्लेक्सिबल अगर होती है तो आप अपना टाइम और अपना एफर्ट काफ़ी कुछ बचा सकते हैं। तो यहाँ आपको बार बार ट्रैकिंग नहीं करनी पड़ेगी, यानी कि अगर आपकी पेमेंट कस्टमर ने पे करी और आपके पास टाइमली आ रही है तो आप अपनी लिक्विडिटी मेंटेन कर रहे हैं, अपना टाइम सेव कर रहे हैं, अपना एफर्ट सेव कर रहे हैं और अपने उस टाइम और एफर्ट को आप, आप अच्छी जगह यूज़ कर रहे हैं। तो ये दोस्तों बात रही कि payment cycle की अगर वो सही होती है तो आपको क्या बेनिफिट होते हैं। इसके बाद जो तीसरा और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा जो सक्सेस फैक्टर होता है वो है शिपिंग। यानी कि अगर आप शिपिंग कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं, तो आप एक सक्सेसफुल online selling कर सकते हैं। आप देखिए, ये जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं ये क्यों सक्सेसफुल है? क्योंकि इनका अपना शिपिंग नेटवर्क इन लोगों ने खड़ा कर लिया है। इनके इन्होंने बहुत बड़े कुरियर्स और इन कंपनीज के साथ कोलैबोरेट कर रखा है। कुछ कंपनीज ने कुछ ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट से अपना ही नेटवर्क खड़ा कर रखा है। तो ये एक शिपिंग नेटवर्क बना चुके हैं और एक अब इस शिपिंग नेटवर्क पर राइड करके ये सक्सेस को अचीव कर रहे हैं। तो दोस्तों, क्या ऐसा हो सकता है कि आप इन सब प्रॉब्लम्स को दरकिनार करते हुए और ऐसा कुछ कर सकें कि आप अपना ही कुछ स्टार्ट कर सकें और इन प्रॉब्लम्स के साथ ना जीते हुए अपना एक नया नेटवर्क खड़ा कर सके? तो दोस्तों, मैं बोलूँगा हाँ, आपको मैं एक ऐसी सर्विस के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ आप अपना ही ऑनलाइन पोर्टल बना सकते हैं। उसके लिए आपको कोई टेक्नोलॉजी एक्सपर्टाइज नहीं चाहिए, आपको कोई ऐसा नहीं है कि आपको कुछ आ, खुद डेवलप करवाना है किसी बाहर कंपनी से कुछ पैसा दे के कोई टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म बनवाना है। नहीं, आपको अपना इस सर्विस को यूज करते हुए आप उनके प्लग एंड प्ले यानी कि ड्रैग एंड ड्रॉप मेथोडोलॉजी के द्वारा आप अपना खुद का पोर्टल बना सकते हैं। आप उनके payment cycle, उनके पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करते हुए पेमेंट डायरेक्टली रिसीव कर सकते हैं और अपना खुद का प्रोडक्ट वहाँ लिस्ट करके एक अपना रेपुटेशन खुद क्रिएट कर सकते हैं और एक नेटवर्क बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो सर्विस है ये बहुत ही काम आने वाली है। इसके साथ साथ जो सर्विस मैं आपको बताने वाला हूँ उसमें एक सबसे अच्छी बात जो है वो है शिपिंग। यानी कि अगर आप किसी ऑनलाइन सर्विस को अडॉप्ट करते हैं जहाँ पर आप जाकर अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करते हैं, अपना वेबसाइट की तरह वहाँ पर पोर्टल बनाते हैं, अपने डोमेन को वहाँ पे जाके अटैच करते हैं, यानी कि आपका खुद का नाम एक फेमस होता है, आपका वेबसाइट की तरह वो काम करता है, लेकिन क्या आप शिपिंग कर पाएँगे? ये एक सबसे बड़ा चैलेंज है जो कि शायद जब तक रिजॉल्व नहीं होगा मुझे नहीं लगता कि आप एक सक्सेसफुल शिपिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं इस सर्विस के बारे में और इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। चलिए दोस्तों, वहीं मिलते हैं आप।
दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरी मॉनिटर स्क्रीन पर एक वेबसाइट खुला है जिसका नाम है गो शॉपमैटिक डॉट कॉम। यह एक online service है जहां पर आप अपना ई कॉमर्स स्टोर क्रिएट कर सकते हैं और उसके बाद अपने पसंद के क्वालिटी प्रोडक्ट लिस्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ आप अपने स्टोर को अपने डोमेन के साथ पॉइंट कर सकते हैं। यानी कि जब बाहर से कोई भी पर्सन आपके स्टोर को सर्च करता है तो वो आपके डोमेन के नाम से उसको सर्च करेगा, यानी कि यह वेबसाइट आपके स्टोर को वहाँ ओपन करती है आपके डोमेन के साथ। तो आप अपना एक ब्रांड भी बनाते हैं साथ ही साथ स्टोर मेंटेन करने के और आपका सेलिंग करने के साथ साथ। तो दोस्तों, यह एक बहुत काम की सर्विस है। बात करते हैं इसके प्राइसिंग प्लान की, आपको क्या करना होता है, आपको कितना पे करना होगा। तो यहाँ चलते हैं हम इसके प्राइसिंग प्लान की तरफ। देखिए, अगर आप देखेंगे कि यह आपको दो तरह के मॉडल देती है, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आप पहले कोई पैसा ना दे तो आपको ट्रांजैक्शन मॉडल पे आपको इनको सर्विस, इनकी सर्विस को लेना होता है। यानी कि अगर आप जब भी ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको फ्लैट थ्री परसेंट जो है आपको इनको देना होगा। यानी कि अगर आप स्टोर बनाते हैं और उसके बाद आप कुछ सक्सेस फाइंड करते हैं तो आपको इनको पे करना है। आप इस मॉडल के साथ जाना चाहें तो आप ट्रांजैक्शन मॉडल के साथ जा सकते हैं। इसके अलावा इनके और जो मॉडल है वो है सब्सक्रिप्शन मॉडल, यानी कि आप एक फिक्स्ड अमाउंट इनको दे दीजिए, उसके बाद आप इनको कुछ मत दीजिए। अगर आप कुछ अर्न करते हैं, आप कितना भी कोई लिमिट का ट्रांजैक्शन करते हैं, आपको इनको कुछ नहीं देना है। आप इन ट्रांजैक्शन मॉडल, इस सब्सक्रिप्शन मॉडल के साथ जाके आप इनके साथ ये सर्विस को यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोस्तों, ये तो बात रही कि ये सर्विस में आप क्या करेंगे। तो बात करते हैं कि यह सर्विस इतने काम की क्यों है, क्यों मैं इसके साथ एक वीडियो लेके आया हूँ। तो बात करते हैं इसके फीचर के लिए। इसके फीचर्स की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि यह आपको एक सिंगल प्लेटफॉर्म देती है ई कॉमर्स के सभी फीचर का, यानी कि आप सारे फीचर आपको एक ई कॉमर्स वेबसाइट के जो होते हैं वो आपको यहाँ मिलेंगे। यानी कि आप अपना इजी स्टोर सेटअप कर सकते हैं, आप इंटीग्रेटेड पेमेंट आप ले सकते हैं, यानी कि आपको अगर कैश पेमेंट आपको लेना है, आपको अगर कार्ड से पेमेंट लेना है, आपको नेट बैंकिंग से लेना है, और जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं मोस्टली ये लोग आपको वो पेमेंट का लेने का जो सेटअप है वो साथ-साथ आपको देते हैं। आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है, आपको इंटीग्रेटेड शिपिंग मिलती है, यानी कि आप इंस्टेंट डिलीवरी स्टार्ट कर सकते हैं इनके पार्टनर्स के साथ मिलके, यानी कि जो इन्हों इस सर्विस ने अपने पार्टनर्स के साथ कोलैबोरेशन कर रखा है, जो अलाइनमेंट कर रखा है, उनके साथ मिलके आप डिलीवरी भी कर सकते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों आपको सारे ई कॉमर्स के फीचर्स यहाँ मिलेंगे, आपको एनालिटिक्स पूरा मिलेगा, यानी कि रिपोर्टिंग आपको पूरी मिलेगी, और साथ-साथ आपको इंटरेक्टिव चैट टूल्स मिलेंगे जिससे आप अपने कस्टमर्स की क्वेरीज को भी सॉल्व कर सकते हैं और आप अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो यहाँ ये बात आती है कि आप कैसे स्टार्ट करें? आप इनके पास जाइए, आप इनसे साइन अप कीजिए, आप इनसे जो आपका सब्सक्रिप्शन मॉडल है वो आप इनके साथ चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप अपना स्टोर बनाना स्टार्ट कीजिए। स्टोर बनाना बहुत ही आसान होता है। आप अपने जो है इनके इन बिल्ट टेम्पलेट्स को आप यूज़ करके और ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप अपना स्टोर बना सकते हैं। साथ साथ आप चाहें कि आप कस्टम कोई थीम आप रखना चाहते हैं तो आप अपनी कस्टम थीम को भी, अपने कस्टम सीएसएस को भी यूज़ कर सकते हैं और अपना स्टोर अपनी इच्छा के अनुसार बना सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रहा स्टोर बनाना। उसके बाद बात आती है कि आप अपने कस्टमर को कैसे इम्प्रेस करेंगे, यानी कि आपका कस्टमर किस चीज़ से इम्प्रेस होता है। आपका कस्टमर इम्प्रेस होता है आपके प्रोडक्ट से, आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी से और आपके प्रोडक्ट को प्रेजेंट करने के तरीके से। तो ये आपको एक सीमलेस कस्टमर एक्सपीरियंस देते हैं, जिससे आपका जो स्टोर होता है वो बहुत ही सुंदर दिखता है। वो आपका स्टोर जो है हर डिवाइस पे, यानी कि डेस्कटॉप, मोबाइल, टैबलेट पे ही आपको आप खोल पाएंगे और वो आपको एक सीमलेस एक्सपीरियंस के साथ आपको दिखेगा। तो दोस्तों ये तो रहा इनका एक अगला फीचर। और इसके बाद आप अपने स्टोर को मैनेज कर सकते हैं लाइक अ प्रोफेशनल। ये आपको सभी रिपोर्टिंग टूल्स, एनालिटिकल टूल्स देते हैं, जिससे आप अपने स्टोर की प्रोग्रेस को मॉनिटर कर सकते हैं। और आप अगर कुछ डिसीजन लेना चाहते हैं उनके बेस पर तो आप अपने स्टोर को इम्प्रूव करने के डिसीजन भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रहे सारे फीचर। इसके बाद ये बात आती है कि इनके पार्टनर्स कौन-कौन हैं। तो अगर आप जाएंगे देखेंगे नीचे, तो मैं अगर पार्टनर्स की लिस्ट पे जाता हूँ जो मैंने इनके फुटर में दिए हुए एक लिंक से खोला है, तो आप देखेंगे कि ये पेमेंट के लिए पेपाल के साथ इन्होंने कोलैबोरेट कर रखा है, जिससे ये सारे आपको पेमेंट इंस्ट्रूमेंट मिल जाते हैं और आप अपने कस्टमर से पेमेंट ले सकते हैं। और साथ ही साथ बात आती है शिपिंग की, जो कि मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पैरामीटर है आपका online selling करना है। अगर आप खुद करना चाहते हैं तो शिपिंग ही एक सबसे बड़ा चैलेंज होता है। अगर आप खुद शिपिंग करते हैं या आप किसी आउटसाइडर कंपनी के साथ लाइक अरामैक्स और किसी और कंपनी से फेडेक्स और किसी कंपनी के साथ भी कोलैबोरेट करते हैं, तो आपको एज ए कस्टमर जाके उनको रोज़ प्रोडक्ट पकड़ाने होंगे और आप उसके बाद ट्रैकिंग भी खुद करना होगा। तो ओनस जो होता है वो आपके ऊपर रहता है, ना कि उस कंपनी के ऊपर। लेकिन यहाँ क्या है कि इन लोगों ने सब इंटीग्रेटेड मोड में कर रखा है। आपके जो जो प्रोडक्ट बिकेंगे उसके बाद जो आप शिप करेंगे उनकी ट्रैकिंग आपको यहीं दिखेगी, इन बिल्ड रिपोर्ट्स दिखेंगी, क्या प्रोडक्ट आपका पहुंच गया, क्या नहीं पहुंचा, वो कहाँ है, आप उनके कस्टमर केयर में बात कर सकते हैं। एक सीमलेस इंटीग्रेटेड रिपोर्ट्स और एक एक्सपीरियंस आपके लिए भी होगा और आपके कस्टमर्स के लिए भी होगा। तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है online selling स्टार्ट करने का। इसके साथ लास्ट में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि अगर आप देखना चाहते हैं कि क्या कुछ लोगों ने किसी और ने ऐसी सर्विस को यूज़ करके सक्सेस ली है। तो चलिए बात करते हैं इनके शोकेस जो सेक्शन है वहाँ जाते हैं। यहाँ आप देखेंगे कि बहुत से ऐसे ऑनलाइन वेबसाइट्स हैं जो इनके प्लेटफॉर्म पे चल रहे हैं और उनके पास कस्टमर भी आ रहे हैं। ये आप देखेंगे मेरी स्क्रीन पर मैं स्क्रॉल करके आपको उन सब वेबसाइट्स का जो है आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कि मैं बात करूँ कि अगर इनमें से जैसे बात करते हैं भूमि गार्डन, अगर मैं भूमि गार्डन की बात करूँ तो आप देखेंगे मैंने अगर इसको क्लिक करके एक नए टैब में खोला है तो मेरे सामने वो वेबसाइट जो इनके प्लेटफॉर्म पे बना है, लेकिन भूमि गार्डन का खुद का डोमेन ओपन हो रहा है Bhumi garden centre dot com. तो ये एक एक्सपीरियंस आपके सामने आ गया कि क्या वेबसाइट कैसा लगेगा, आप अपना कैसा वेबसाइट बना सकते हैं। तो एक टेम्पलेट आपके सामने दिख रहा है। साथ ही साथ चलिए मैं एक आध तो और खोलता हूँ। मैं बात करूँ कि जैसे शिखा विजय, यहाँ एक ऊपर एक वेबसाइट आ रहा है, ये जो है ये बात करते हैं कि क्या है, चलिए देखते हैं। ये शिखा विजय डॉट कॉम जो है वेबसाइट का यूआरएल है। ये एक आर्टिस्टिक वेबसाइट है, यानी कि किसी आर्टिस्ट ने अपने लिए बना रखा है। तो चलिए एक वेबसाइट मैं और खोलता हूँ, मैं बोलता हूँ बोन हार्ट। बोन हार्ट क्या है, चलिए ये भी देख लेते हैं। ये बोन हार्ट जो है एक वेबसाइट है, इसका यूआरएल है bone heart three sixty five dot com. अब आप देखेंगे दोस्तों तीनों वेबसाइट जो मैंने रैंडमली खोले हैं, तीनों का टेम्पलेट अलग-अलग है। आप किसी तरीका का भी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को यहाँ लिस्ट कर सकते हैं। इसके साथ-साथ लास्ट में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा जो कि मुझे लगता है वैल्यू ऐड करेगा यहाँ पे, वो है कि आप अगर चाहें तो इन तीनों सैंपल वेबसाइट जो हमने खोले हैं इनका वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं, यानी कि क्या इनके पास वाकई में यूज़र है जो इन्होंने यहाँ बनाया, क्या ये वाकई में यहाँ पे कुछ काम कर पा रहे हैं, क्या इनके पास ट्रैफिक आ रहा है, यानी कि इनके पास विजिटिंग यूज़र है। तो चलिए मैं आपको एक टूल का नाम और बताता हूँ। आपके सामने मैंने एक नया वेबसाइट खोला है जिसका यूआरएल और जिसका नाम है साइट वर्थ ट्रैफिक। ये वेबसाइट आपको बताता है कि आप कैसे किसी वेबसाइट का ट्रैफिक चेक कर सकते हैं और उसकी ऑथेंटिसिटी और उनके ट्रैफिक के बारे में जान सकते हैं। वो सैंपल वेबसाइट हमने अपनी गो शॉपमैटिक वेबसाइट सर्विस से निकाले हैं, वहाँ से हम कुछ यूआरएल को लेके आते हैं और उनका ट्रैफिक चेक करते हैं। अगर मैं बात करूं कि Bhumi garden centre dot com की। तो अगर मैं Bhumi garden centre dot com को यहाँ सबमिट करता हूँ तो आप देखेंगे कि ये मुझे बताते हैं कि Bhumi garden centre dot com का जो करंटली जो वर्थ है 298 यूएसडी है और इनके पास रफली 136 यूनिक यूज़र ईच डे आते हैं, यानी कि इनके पास 136 यूज़र आते हैं जो 408 डेली पेज व्यूज़ जिनके पास हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूँ ये एक बहुत अच्छा ट्रैफिक है, ये वेबसाइट जो है अच्छा काम कर रही हैं, इनके पास डेली अगर इतना ट्रैफिक आ रहा है तो ये रिकमेंडेबल है, मैं बोलूँगा। इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरे सैंपल वेबसाइट का, तो अगर हम यहाँ जाएंगे, इस वेबसाइट को यहाँ डाल देते हैं, तो आप देखेंगे कि शिखा विजयी जो हैं वो डेली जो हैं वो भी 139 यूनिक यूज़र लेके यहाँ पे डेली काम कर रही हैं। उनके पास भी डेली जो डेली पेज व्यूज़ हैं 278 हैं। इसके अलावा मैं थर्ड वेबसाइट को और खोल लेता हूँ। अगर मैं बात करूँ बोन हार्ट 365.com का, तो मैं इसको यहाँ सबमिट करता हूँ और मैं देखता हूँ कि ये क्या मुझे दिखाते हैं। तो बोन हार्ट 365 जो है ये अभी इन्होंने साइट वर्थ ट्रैफिक ने इसको, इस रिपोर्ट को अपने डेटाबेस में इंक्लूड नहीं, आपको फिल करना होगा, उसके बाद इस वेबसाइट का रिपोर्ट क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, मैं बोन हार्ट 365 का मैंने रिपोर्ट क्रिएट किया तो आप देखेंगे कि इनके पास भी डेली विजिटर जो है 37 है और 184 डेली पेज व्यूज़ के साथ ये काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि ये एक ऑथेंटिक वे हो सकता है आप लोगों के लिए online selling परस्यू करने के लिए। आप ज़रूर इसे एक बार देखिए और उसके बाद आप इसे आजमा के देखिए। मुझे लगता है कि बड़ी-बड़ी ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट्स के साथ जाकर शायद आप अपने आप को प्रॉब्लम में पाएंगे, क्योंकि वहाँ उनके जो रेगुलेशंस हैं, उनके रूल्स हैं, उसके बाद वहाँ कंपटीशन है, आपको क्वालिटी में कंप्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, पेमेंट में आपको काफ़ी प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती हैं। तो ये सब फेस करने के बजाय अगर आप सोलो काम करते हैं, ऐसी किसी सर्विस के साथ काम करते हैं, तो आप अच्छा ग्रो कर सकते हैं, ऑर्गेनिकली ग्रो कर सकते हैं, धीरे-धीरे ग्रो कर सकते हैं। तो आपके लिए ये बहुत अच्छा होगा, आप इसको ज़रूर आजमाएं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो जो नीचे सब्सक्राइब का बटन दे रखा है उसे सब्सक्राइब कीजिए। मैं आने वाले समय में और भी नए वीडियोस लेके आने वाला हूँ, वो भी आप तक पहुँचें तो इसके लिए सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा और ये मेरे को भी हौसला देता है। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।